गुड मॉर्निंग हम लोग जो है अगस्त महीने का एक से लेकर दस तक का भी देखेंगे करंट अफेयर्स को। इंग्लिश वाला छोड़ देते हैं, हिंदी वाला कर लेते हैं, ठीक है ना? इंग्लिश वाला फिर अगर कोई डिमांड करेंगे तो फिर इंग्लिश में भी करा देंगे। वैसे बात एक ही है, इंग्लिश और हिंदी का कोई फ़र्क नहीं है। आपको जो पीडीएफ मिलेगा ना, उसमें इंग्लिश भी मिलेगा और हिंदी में भी मिलेगा। तो शुरू करते हैं। किस देश में अकस्मात रूप से विश्व का सबसे बड़ा स्टार नीलम क्लस्टर मिला है? ये मिला है श्रीलंका में। किस देश ने हेपेटाइटिस सी के लिए विश्व की पहली सस्ती और प्रभावी दवा पंजीकृत की है? तो ये किया है मलेशिया ने। ठीक है। भारत के किस राज्य में पहली बार राजा मिर्च को लंदन में निर्यात किया गया है? तो नागालैंड से जो है इस मिर्च को भेजा गया है लंदन। किसने security logistics documents exchange launch किया है? तो ये किया है केंद्र सरकार ने। भारत सरकार द्वारा कितने शहरों को देश के 11 साइकिलिंग पायनियर्स के प्रतिष्ठित खिताब से सम्मानित किया गया है? तो 11 शहरों को सम्मानित किया गया है। भारत का कौन सा physiological parameter monitoring system Covid beep launch किया है? तो ये पहला कोविड बीप लॉन्च किया गया है। केंद्र सरकार ने कितने बाघ रिजर्व को सी ए टी एस मान्यता दे दी है? तो ये दिया है बारह बाघ रिजर्व क्षेत्र को। अब C S C A T S मान्यता क्या है, इसके लिए मैं छोटे छोटे वीडियोस में जो टर्म्स बताऊंगा ना, तो उसमें मैं ये चीज़ें बता दूंगा। नाबार्ड ने किस राज्य के ज़िलों में पेयजल परियोजना के लिए चार सौ पैंतालीस दशमलव आठ नौ करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? तो ये दिया है पंजाब ने। केंद्र सरकार ने किस एजुकेशन क्षेत्र में ओबीसी को 27 परसेंट और ईडब्ल्यूएस को 10 परसेंट आरक्षण देने की घोषणा की है? तो ये की है मेडिकल एजुकेशन में। ये काफ़ी हाईलाइटेड चर्चा रहा है, सीएम ने खुद आगे बढ़ के इसको बोला था। टोक्यो ओलंपिक 2020 स्वर्ण पदक विजेता, स्वर्ण पदक जीतने वाली सबसे कम उम्र की खिलाड़ी कौन है? तो ये है जापान की मोमिजी निशिया। ठीक है, आगे देखते हैं। दो अगस्त का हम लोग करंट अफेयर्स देखते हैं। इंग्लिश में छोड़ देते हैं, हिंदी में देख लेते हैं। एक अगस्त को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है मुस्लिम महिला अधिकार दिवस और राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस। भारत और किस देश ने वैश्विक विकास के लिए त्रिकोणीय सहयोग पर अपना समझौता आगे बढ़ाया है? तो ये बढ़ाया है अमेरिका ने। किस लेफ्टिनेंट जनरल ने आर्टिलरी के महानिदेशक का पदभार ग्रहण किया है? तो ये किया है तरुण कुमार चावला ने। अगस्त को पूरे विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है विश्व स्तनपान दिवस। भारतीय रिजर्व बैंक ने किस बैंक को का लाइसेंस रद्द कर दिया है? तो Madgaon urban cooperative bank limited का जो है लाइसेंस अभी हाल फिलहाल रद्द हुआ है।
इसरो का संयुक्त मिशन निसार उपग्रह किस वर्ष लॉन्च किया जाएगा? ये लॉन्च किया जाएगा 2023 में। भारत सरकार ने उड़ान योजना के तहत कितने नए हवाई यातायात मार्गों को मंजूरी दी है? तो टोटल 780 जो है ना यातायात मार्गों को मंजूरी दी है। और भारत जो है ना अपना छोटा विमान खुद बना रहा है, जो काफ़ी किफ़ायती भी है। तो उसके उसके ऊपर सेपरेट वीडियो भी मैं लेकर के आऊँगा। आगे देखते हैं, भारतीय नौसेना और किस नौसेना के बीच इंद्र नौसेना अभ्यास का बारहवां संस्करण आयोजित किया गया? देखिए, इंद्र जब भी होता है ना वो रूस के साथ ही होता है, तो वो रूसी नौसेना के साथ ये किया गया। विश्व व्यापार संगठन की रिपोर्ट के अनुसार कृषि उत्पाद निर्यात करने के मामले में भारत, निर्यात नहीं यहाँ निर्यात होगा, ठीक है ना, के मामले में भारत किस स्थान पर है? तो ये नौवें स्थान पर है। प्रधानमंत्री के द्वारा किस डिजिटल पेमेंट को 2 अगस्त को लॉन्च किया गया? इसका नाम है ई रूपी। चलिए 3 अगस्त के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। इंग्लिश में भी है ये, इंग्लिश में आप लोग पढ़ लीजिएगा, हिंदी में मैं डिस्कस कर देता हूँ। वाइस एडमिरल एस एन घोरमड़े को भारत की किस सेना का नया उप प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो ये जो है ना एन एस एन घोरमड़े, ये नौसेना के उप प्रमुख होंगे। अगस्त के लिए किस देश को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अध्यक्ष चुना गया है? तो ये चुना गया है भारत को। राज्यसभा में नारियल विकास बोर्ड विधेयक 2021 पारित होने के बाद बोर्ड के सदस्य बढ़कर कितने हो गए हैं? अब छः सद, और छः सदस्य और बढ़ गए हैं। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के संस्थापक साइरस पूनावाला को किस पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? तो इनको मिलेगा लोकमान्य तिलक पुरस्कार। किसने लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है? तो ये किया है श्री दीपक दास ने। किस मंत्रालय के अधीन जैव प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा विकसित बायोटेक प्राइड गाइडलाइन घोषणा की गई है? तो ये की गई है विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा। श्री नितिन गडकरी ने किस राज्य में कुथरिन सुरंग के एक छोर को खोलने का निर्देश दिया है? तो ये दिया है केरल के लिए। श्री अमित शाह ने किस शहर में Uttar Pradesh institute of forensic sciences का शिलान्यास किया है? तो ये किया है लखनऊ में। ये शिलान्यास हुआ है ना, जाहिर सी बात है लखनऊ में ही होगा, उसकी राजधानी है, फिर भी कई बड़े शहरों में भी हो सकता था, इसलिए इसको देख लेंगे। टोक्यो ओलंपिक में किस भारतीय खिलाड़ी ने बैडमिंटन में कांस्य पदक को अपने नाम किया है? देखिए पीवी सिंधु ने कांस्य पदक जीता है, ठीक है ना, तो ये खास चीज़ है। केंद्र सरकार के अनुसार जुलाई में जीएसटी का कलेक्शन कितने करोड़ रहा है? तो ये रहा है 1.16 लाख करोड़ रुपए।
अब आगे बढ़ते हैं, चार अगस्त का जो है इंग्लिश हिंदी दोनों में है। हिंदी वाला हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, डिमांड आएगी तो इंग्लिश वाला भी डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। वैसे बात एक ही है, मैं वैसे दे दूंगा, पढ़ लीजिएगा खुद ही। भारत की सबसे हल्की मेट्रो ट्रेन पुणे मेट्रो के लिए किस देश से भेजी गई है? तो ये भेजी गई है इटली से। सबसे हल्की ट्रेन है किसकी? तो पुणे मेट्रो मेट्रो की। भाई कहाँ से भेजी गई है? तो इटली से। अमेरिका ने किस देश के पुलिस बल और उनके दो नेताओं पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये किया है क्यूबा के साथ। क्यूबा के साथ वैसे भी अच्छे रिलेशन कभी अमेरिका के रहे नहीं, आइडियोलॉजी के कारण। किस देश ने तीन से सत्रह वर्ष के बच्चों के लिए कोविड वैक्सीन लॉन्च की है? तो ये लॉन्च की है संयुक्त अरब अमीरात ने। भारत और किस देश की सेनाओं ने उत्तरी सिक्किम सेक्टर में एक हॉटलाइन स्थापित किया है? तो ये किया है चीनी सेनाओं ने, ठीक है ना, ताकि गलती से कोई खराब सिचुएशन पैदा नहीं हो जाए। तीन अगस्त को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है हृदय प्रत्यारोपण दिवस। यूरोपीय संघ ने अमेजन पर डेटा गोपनीयता के उल्लंघन के लिए कितने मिलियन यूरो का जुर्माना लगाया है? तो ये लगाया है सात सौ छियालीस million euro. PV Sindhu Olympic games में व्यक्तिगत व्यक्तिगत इवेंट में कितने मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई है? तो ये है दो मेडल, ठीक है ना। तो व्यक्तिगत इकेंट नहीं होगा, इवेंट होगा, E V E N T event लिखे हैं या ई वी मतलब इवेंट होगा, ये वाला जो है ना इवेंट होगा ये, ठीक है ना। हम लोग ऐसे इवेंट को भी लिख सकते हैं, ठीक है, इस तरह इवेंट यहाँ मिस्टर। तो दो मेडल इन्होंने जीता है व्यक्तिगत रूप से। किस आईआईटी संस्थान ने प्रौद्योगिकियों की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए सात नए शैक्षणिक कार्यक्रम शुरू किए हैं? तो ये शुरू किया है आईआईटी रुड़की ने। म्यांमार की सेना ने कितने वर्ष के लिए आपातकाल बढ़ा दिया है? तो ये बढ़ाया है दो वर्ष के लिए। 2022 में डिफेंस एक्सपो का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? ये किया जाएगा गांधीनगर गुजरात में। अब चलिए पाँच अगस्त का हम लोग देख लेते हैं, हिंदी वाला डिस्कस करेंगे। भारत और चीन के बीच कहाँ पर हॉटलाइन स्थापित की गई है? तो ये की गई है सिक्किम में। रिपोर्ट के मुताबिक अंबानी परिवार विश्व का कौन सा सबसे अमीर फैमिली है? तो ये पांचवी, विश्व में पांचवी सबसे अमीर फैमिली है अंबानी परिवार। किसने सामान्य बीमा व्यवसाय राष्ट्रीयकरण संशोधन विधेयक पारित कर दिया है? तो ये पारित किया है लोकसभा ने। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय ने कौन सा आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण प्रकाशित किया है? तो ये है आठवां।
किसके द्वारा जारी रिपोर्ट बेरोजगारी के कारण आत्महत्या के मामले में 24 परसेंट की बढ़ोतरी हुई है बताती है? तो ये बताया राष्ट्रीय आपात रिकॉर्ड ब्यूरो। अब देखिए इतनी बेरोजगारी है ना कि इसके कारण जो है इतनी आत्महत्या होना स्वाभाविक है। तो देखिए किसके द्वारा जारी रिपोर्ट बेरोजगारी के कारण आत्महत्या के मामले में 24 परसेंट की बढ़ोतरी हुई है बताती है? तो ये बताती है राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो। आगे देखें, आईएमएफ ने गरीबी, गरीब देशों को कोविड से निपटने के लिए कितने अरब डॉलर की सहायता राशि की मंजूरी दे दी है? तो यह है 650 अरब डॉलर। आरएमआई इंडिया और किस आयोग ने विद्युत वितरण सेक्टर पर एक रिपोर्ट जारी की है? तो ये जारी की है नीति आयोग ने। भारत का कौन सा शहर कोविड नाइन्टीन के खिलाफ 100 परसेंट टीकाकरण हासिल करने वाला देश का पहला शहर बन गया है? तो ये बन गया है भुवनेश्वर। किस पावर स्टेशन ने एक महीने में सबसे अधिक बिजली पैदा करने का रिकॉर्ड बनाया है? तो यह है Naphtha Jhakri hydro power station. नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने किस राज्य के शहरी स्थानीय निकाय निदेशालयों को ड्रोन के उपयोग की अनुमति दी है? तो ये दी है हरियाणा ने। 6 अगस्त का देख लेते हैं। किस पावर स्टेशन ने एक महीने में सबसे अधिक बिजली पैदा करने का रिकॉर्ड बनाया है? तो ये रिकॉर्ड बनाया है नाफ्था झाकड़ी हाइड्रो पावर स्टेशन ने। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने किस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है? यह है Delhi at the rate of twenty forty seven. Tokyo Olympic 2020 में बॉक्सर लवलीना बोरगोहेन ने कितने किलोग्राम वर्ग में ब्रॉन्ज मेडल जीता है? तो ये जीता है उनहत्तर किलोग्राम वर्ग में। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संस्थान और किसके बीच हुए हस्ताक्षरित सहमति सहमति पत्र को मंजूरी दी है? तो ये दी है डेफ्ट यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी के साथ। किस कैबिनेट ने मेडिकल ऑक्सीजन उत्पादन संवर्धन नीति को मंजूरी दी है? तो ये दी है दिल्ली कैबिनेट ने। किसने आवश्यक रक्षा सेवा विधेयक 2021 पारित कर दिया है? तो ये पारित किया है लोकसभा ने। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस मूल के लोगों का एक स्थायी मंच स्थापित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो ये दी है अफ्रीकी मूल के लोगों के लिए। वित्त वर्ष 2021-22 के लिए केंद्र सरकार ने मुद्रा ऋण का लक्ष्य घटाकर कितना कर दिया है? तो ये कर दिया है तीन लाख करोड़ रुपए। सात साल पहले शुरू हुए ऑस्ट्रेलिया का स्टार्टअप आफ्टर पे कितने बिलियन डॉलर में बिक गया है? तो ये देखिए 29 बिलियन डॉलर में इसका सौदा हुआ है। Power grid corporation of India ने लद्दाख की आर्यन घाटी में कितने किलोमीटर की ट्रांसमिशन लाइन को शुरू की है? तो ये की है 40 किलोमीटर।
अब देख लेते हैं आगे सात तारीख को। भारत के कौन से स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर विक्रांत ने पहला समुद्री परीक्षण किया है? तो ये पहला ही है, ये स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर है, नाम इसका होगा विक्रांत। भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने इतिहास रचते हुए कितने वर्ष बाद ओलंपिक में मेडल जीता है? तो टोटल इकतालीस वर्ष के बाद जो है ना भारतीय ओलंपिक में मेडल जीता है हॉकी ने, और मनप्रीत सिंह इसके जो है कप्तान हैं। किस संगठन ने पूर्वी लद्दाख में विश्व के सबसे ऊंचे स्थान पर वाहन चलाने योग्य सड़क का निर्माण किया है? तो ये किया है सीमा सड़क संगठन ने। एपीडा ने कृषि निर्यात को बढ़ावा देने के लिए किस शहर में स्थित कृषि विज्ञान विश्वविद्यालय के साथ समझौता किया है? तो ये किया है बेंगलुरु के साथ। बांध पुनर्वास और सुधार परियोजना के दूसरे चरण के लिए कितने ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो ये 250 मिलियन डॉलर के ऋण समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए हैं। कैबिनेट ने स्कूली शिक्षा के किस योजना को अप्रैल 2021 से 31 मार्च 2026 तक जारी रखने की मंजूरी दी है? ये दी है समग्र समग्र शिक्षा अभियान को। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट ने कब से श्रद्धालु को मंदिर में आराध्य रामलला के दर्शन की अनुमति दी है? तो दिसंबर 2023 से जो है ना ये दर्शन शुरू हो जाएगा। भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार किस राज्य के बक्सर में विकेंद्रीकृत जैव चिकित्सा अपशिष्ट भट्टी का वर्चुअल उद्घाटन किया है? तो ये किया है बिहार में। बक्सर डिस्ट्रिक्ट है वो बिहार में है, इसलिए ये जो है खास चीज़ को देखना जरूरी है। तो भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार किस राज्य के बक्सर में विकेंद्रीकृत जैव चिकित्सा अपशिष्ट भट्टी का वर्चुअल उद्घाटन किया है? तो ये किया है बिहार में। अब ये बताना है कि भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कौन हैं। कौन सी space agency Boeing orbital flight test two mission को लॉन्च करेगी? तो ये करेगी नासा। किस बैंक के द्वारा दुकानदार ओवरड्राफ्ट योजना की शुरुआत की गई है? तो ये की गई है H D F C bank के द्वारा। चलिए अब आठ अगस्त के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं, इंग्लिश को छोड़ के हिंदी में सारा डिस्कस कर लेते हैं। आईएसए समझौता पर हस्ताक्षर करने वाला पांचवा देश कौन बन गया है? तो ये बन गया है जर्मनी। भारत नेटवर्क ओलंपिक ने कितने मिनट के फोर इंटू फोर हंड्रेड दौड़ में विश्व रिकॉर्ड को तोड़ दिया है? तो ये है तीन मिनट <coughs> चार गुने चार सौ दौड़ है ना, तो इसमें ये देखिए तीन मिनट और लास्ट में तीन मिनट लगभग मानिए ना, तीन मिनट में उन्हें तोड़ दिया। ये बहुत बहुत बड़ी चीज़ है ये। लेखिका पद्मा सचदेवा का निधन हो गया है, वे किस भाषा की लेखिका थी? तो ये थी डोगरी की। किस विभाग ने कृषि स्वचालित मौसम स्टेशनों की स्थापना का कार्य शुरू कर दिया है? तो ये किया है भारतीय मौसम विभाग ने। किस पॉलिटिकल पार्टी के नेता जवाहर सरकार ने राज्यसभा सदस्य की शपथ ली है? तो ये टीएमसी के हैं जवाहर सरकार। भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश से मालदीव शैली के वाटर विला स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये की है लक्षद्वीप ने। दिल्ली सरकार ने विधायकों के वेतन में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी की के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? देखिए छियासठ परसेंट बढ़ोतरी होगी विधायकों की सैलरी में। सात अगस्त को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो यह राष्ट्रीय हथकरघा दिवस। मेजर ध्यानचंद खेल पुरस्कार का नाम किस खेल पुरस्कार को बदल कर किया गया? देखिए राजीव गांधी खेल पुरस्कार था ना, उसको बदल के ध्यानचंद पुरस्कार कर दिया गया है। Two S best student cities ranking में कौन सा शहर शीर्ष पर रहा है? तो ये रहा है लंदन। आगे देखिए नौ अगस्त का करंट अफेयर्स भी देख लेते हैं। भारतीय रेलवे ने डीजल इंजन की जगह किस इंजन को प्रयोग करने वाली है? तो ये हाइड्रोजन ईंधन का उपयोग करेगी। तो अभी हाइड्रोजन को लेकर के काफ़ी रिसर्च चल रहा है, मैंने पिछले कई क्लासेस में इसके बारे में बताया भी है, ठीक है ना। हाइड्रोजन एकदम क्लीन फ्यूल होगी। तो भारतीय रेलवे ने डीजल इंजन की जगह किस इंजन को प्रयोग करने की सोची है? तो वो हाइड्रोजन ईंधन को सोचा है अभी। किसने सर्वश्रेष्ठ सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर जेवलियन थ्रो में गोल्ड जीता है? भाई नीरज चोपड़ा, ठीक है। किस राज्य सरकार ने महिलाओं और बच्चों के लिए पोषण कार्यक्रम लॉन्च किया है? तो ये किया है राजस्थान सरकार ने। किस देश ने अपने सभी समुद्री राष्ट्रीय उद्यानों में कोरल को नुकसान पहुंचाने वाले रसायनों से युक्त सनस्क्रीन पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये किया है थाईलैंड ने। आठ अगस्त को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? ये मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय बिल्ली दिवस। इसरो ने कब सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र में एक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero three launch किए जाने की घोषणा की है? ये की है बारह अगस्त को। डॉक्टर धृति बनर्जी को भारतीय प्राणी सर्वेक्षण की कौन सी महिला निदेशक नियुक्त करने की मंजूरी दे दी है? तो ये पहली होगी। धृति धृति बनर्जी जो है ना, वो भारतीय प्राणी सर्वेक्षण की पहली महिला निदेशक होंगी।
केंद्र सरकार ने राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदल कर कर मेजर ध्यानचंद कर दिया है, अभी डिस्कस कर चुके हैं इसको। किस आईआईटी संस्था ने उत्तराखंड के लिए भूकंप पूर्व चेतावनी मोबाइल ऐप ईईडब्ल्यू लॉन्च किया है? तो ये किया है आईआईटी रुड़की ने। फ़ूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म स्विगी ने किस शहर में फ़ूड डिलीवरी के लिए इलेक्ट्रिक साइकिल लॉन्च करने की घोषणा की है? तो ये की है हैदराबाद ने। चलिए अब 10 अगस्त का देख लेते हैं हम लोग। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने किस शहर के डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर में पीएम दक्ष पोर्टल और मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो ये किया है दिल्ली में। किसने आयकर अधिनियम के प्रावधानों को रद्द करने के लिए संसद में एक विधेयक पेश किया है? तो ये किया है निर्मला सीतारमन ने। 9 अगस्त को पूरे भारत में कौन सी क्रांति दिवस मनाया जाता है? ये मनाया जाता है अगस्त क्रांति दिवस। 9 अगस्त को पूरे विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? ये है विश्व आदिवासी दिवस। किस प्रशासन ने भारतीय नागरिकों के लिए इनर लाइन परमिट की आवश्यकता को समाप्त कर दिया है? तो ये कर दिया है लद्दाख प्रशासन ने। भारत में किस कंपनी की एकल खुराक कोविड नाइन्टीन को मंजूरी दी है? तो ये दी है जॉनसन एंड जॉनसन को। भारतीय राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा कार्यक्रम के तहत अब तक कितने औद्योगिक गलियारों को मंजूरी दी है? टोटल 11 गलियारों को अभी तक फिलहाल जो है अगस्त महीने तक मंजूरी दे दी गई है। किस मंत्रालय के तत्वाधान में रक्षा साइबर एजेंसी की स्थापना को मंजूरी दी है? तो ये दी है रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत। टोक्यो ओलंपिक 2020 में किस खिलाड़ी, भारतीय खिलाड़ी ने तेरह साल बाद भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता है? तो ये जीता है नीरज चोपड़ा ने जेवेलिन थ्रो में। किस हाईकोर्ट ने ऑनलाइन गेम्स पर प्रतिबंध लगाने वाले तमिलनाडु के कानून को रद्द कर दिया है? तो ये किया है मद्रास हाईकोर्ट ने। चलिए हम लोग एक अगस्त से दस अगस्त डिस्कस कर चुके, जल्द ही ग्यारह से बीस भी डिस्कस करेंगे। सब आपको एक ही प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।